दर्शकों, हर हर महादेव, आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूं दर्शकों आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों, आप सभी जानते हैं 4 मार्च दिन सोमवार को सोमवार की अष्टमी तिथि है। 4 मार्च सोमवार, फागुन माह कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि। आप सभी जानते हैं पूजनीय पंडित जी ने अपनी शिव महापुराण katha में सोमवार की अष्टमी का विशेष रूप से वर्णन किया है। यदि सच्चे मन से और पूर्ण विश्वास के साथ सोमवार की अष्टमी तिथि पर आप यह उपाय करते हैं तो महादेव की असीम कृपा आपको प्राप्त होगी। साथ ही में माँ लक्ष्मी भी आपके घर में स्थायी रूप से वास करेंगी। यदि आपके घर में धन संबंधित बहुत सारी समस्याएं चल रही है, एक के बाद एक कष्ट लगा ही हुआ है, ऐसी परिस्थिति में आप इस उपाय को करना ना भूलें। महादेव की कृपा से जीवन के सभी कष्ट भी दूर होंगे और आपकी सभी कामनाएं भी पूर्ण होंगी। चलिए जान लेते हैं उस उपाय के बारे में, लेकिन उससे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं, पहली बार आवाज़ को सुन रहे हैं, तो चैनल को तुरंत ही सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिए, जिससे कि हमारा जब भी कोई नया वीडियो आपके पास आएगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त होगा। इस उपाय के लिए आपको 3 दीपकों की आवश्यकता होगी। जी हाँ, 3 दीपक आपको लेने हैं। तीनों दीपक चाहे तो आप मिट्टी के भी ले सकते हैं या फिर आटे के भी तैयार कर सकते हैं। ध्यान रखें, यदि आटे के दीपक तैयार कर रहे हैं तो नमक का प्रयोग ना करें। सभी दीपकों में लंबी बाती लगाएं और शुद्ध देसी गाय के दीपक दीपक तैयार कर शाम के समय प्रदोष काल में तीनों दीपकों को ले जाकर शिवजी के समक्ष में आपको जला देना है। 3 बार ही आपको श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का उच्चारण करना है, अपनी कामना को कह देना है। आपकी वह कामना अवश्य ही पूर्ण होगी। धन्यवाद दर्शकों, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।